वान इंडिया और डौईची वेले के वाच इन विन कॉंटेस्ट में पाटिस्पिट करें और हजार रुपे का Amazon voucher जीतने का मौका पाएं इस वीडियो को ध्यान से देखें और दिस्क्रिप्शन लिंक में दिये गए सवालों का चवाब दें इन्हें साल में एक बार ही निकाला जाता है सर्दियों को दूर भगाने के मकसद से पर कोई नहीं जानता कि ये परंपरा कब शुरू हुई इसे बनाने में तेड़ घंटा लगता है इसे कस के बांधा जाता है अब कहां लगाऊं? मेरे थाई के पीछे की तरह? इतना ठीक रहेगा? हाँ थोड़ा टाइट कर दो अब ध्यान जॉइन्स पर दिया जाता है ताकि बेर्स चल फिर सके सामने की तरफ धके लो? हाँ थोड़ा और, थोड़ा और स्ट्रॉबेर्स अब परेड के लिए तयार है इनके कॉस्ट्यूम्स का बजन करीब 40 किलो होता है बहने बाले को घुटन महसूस होती है शुरुवात में ये बेर्स बहुत आराम से चलते हैं लेकिन फिर, वो बहुत तेजी से भागना शुरू करते हैं और आखिर में सारा भूसा निकाल दिया जाता है और उससे एक बॉर्ड बायर बनाया जाता है ये है स्प्रिंग के स्वागत का तरीका